नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आज एक हम नया टॉपिक करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है लोकतंत्र की विशेषताएं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो इस वजह से क्योंकि एग्जाम में लोकतंत्र की विशेषताएं पूछा जाता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि लोकतंत्र की विशेषता बताइए। अगर सीधा सीधा क्वेश्चन आए लोकतंत्र की विशेषता बताए तो आप लिखिएगा कि लोकतंत्र की विशेषताओं में प्रमुख फैसले निर्वाचित नेताओं के हाथ में होते हैं। यानी देश के अंदर लोकतंत्र की पहली आ, फीचर ये है, उसकी विशेषता ये है कि देश के अंदर जो भी प्रमुख फैसले लिए जाएंगे वो सारे निर्वाचित नेताओं के हाथ में लिए जाएंगे। निर्वाचित नेता वो होता है जिसको जनता चुनती है। क्लियर? सो यहाँ पे दे जितने भी फैसले लिए जाएंगे, मेन फैसले वो सारे के सारे निर्वाचित नेताओं के हाथों में होते हैं। ये लोकतंत्र की विशेषता है। दूसरा चीज क्या है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावी मुकाबला हो, और साथ ही साथ देश के अंदर क्या हो कि स्वतंत्र रूप से चुनाव हो, निष्पक्ष चुनाव हो, यानी कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है चुनाव के अंदर, और जो बंदा पार्टिसिपेट कर रहा है उसका चयन भी सही तरीके से हो। पता चले ऐसा ना हो कि मैं वोट तो इसको डाल रहा हूँ और मतलब जीतना ये चाहिए और जीत ये गया, जनता ने चुना इसे लेकिन धोखाधड़ी हो गई और जीत ये गया। तो निष्पक्ष चुनाव भी होना जरूरी होता है। अगला पॉइंट आता है लोकतंत्र की विशेषता में कि एक व्यक्ति होता है, एक वोट होता है और एक मोल होता है। कि हर जैसे one person one vote one value, यानी हर एक, जैसे मैं हूँ, अगर मैं वोट देने जाऊं तो मेरी वोट की जो वैल्यू हो वो एक हो और एक ही जैसा हो। कहने का मतलब है कि मेरे धर्म, मेरे जाति, मेरे रंग के हिसाब से वोट की ऊपर नीचे ना हो। जस्ट because of मैं गरीब हूँ तो मेरी वोट की वैल्यू दो कर दी जाए कि मैं वोट प्रेस करूँ तो उसको दो मान लिया जाए, ऐसा ना हो। जस्ट because of मैं अमीर हूँ सो ऐसा ना हो कि मैं प्रेसिंग करूँ तो उसे चार मान लिया जाए, ऐसा ना हो। हर एक, चाहे कोई अमीर हो चाहे वो गरीब हो, हर एक पर्सन की वोट की वैल्यू एक हो। जैसे हमारे देश के अंदर क्या है कि अगर अगर मैं वोट डालने जाऊं सो मेरी वोट की वे वैल्यू काउंट में एक की जाएगी। अगर मुकेश अंबानी जो देश का रिचेस्ट पर्सन है, अगर वो वोट डालने जाए तो उसकी वोट की वे वैल्यू कितनी होगी, एक ही होगी। सो ये कहने का यहाँ पर मतलब है। अगला होता है कि कानून का राज हो और अधिकारों का आदर हो। लोकतंत्र की सबसे अच्छी विशेषता ये होती है कि अगर लोकतंत्र है आपके देश के अंदर सो वहां पर कानूनों का राज चलता है, यानी जो कानून में चीजें मेंशन की गई है उसी पे देश हमारा रन करता है। कानून से बड़ा कुछ भी नहीं होता, चाहे कोई धर्म हो चाहे कोई जाति हो, कुछ भी नहीं, जो कानून है वही। और कानून एक ऐसा होना चाहिए जो हर एक के लिए बराबरी का वो करे, मतलब हर एक हर एक के लिए बना हो। ऐसा ना हो कि कानून के अंदर एक ही पर्सन की बात ज़्यादा की होगी और दूसरे समूहों की बात ना की गई हो, ऐसा ना हो। कानून भी एक अच्छा होना चाहिए। दूसरा चीज़ क्या होता है, इसी के अंदर अधिकारों का आदर हो। जैसे हम लोग दूसरे लोगों से अलग है, जस्ट बिकॉज ऑफ हमारे अंदर सोचने की शक्ति, हमारे अंदर कुछ करने की क्षमता है, है ना। सो, ऐसे में हम लोग ह्यूमन बीइंग होने के नाते, इंसानियत हमारे हमारे अंदर है, हम लोग इंसान हैं, तो ऐसे में हमें अधिकार भी मिलने चाहिए। जैसे हमें बोलने का अधिकार है, हमें कहीं पे भी आने जाने का भी अधिकार होना चाहिए, तो सेम इसी तरीके से हमें अधिकार भी मिलने चाहिए। सो जहाँ कहीं लोकतंत्र होता है, लोकतंत्र की पूरी कोशिश ये रहती कि आपको ये अधिकार मिले, यानी आपको बेसिकली जो बेसिक अधिकार है एटलीस्ट वो तो आपको मिले ही मिले, और आपके अधिकारों का आदर भी किया जाता है लोकतंत्र के अंदर। सो ये तो थी लोकतंत्र की विशेषताएं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो लोकतंत्र की विशेषताएं आप ऐसे करके लिख सकते हो। लेकिन क्या है कि हर एक जो भी यहाँ पे तो विशेषताओं का, हर एक विशेषताओं का एक केस स्टडी दिया गया है, चाहे वो प्रमुख फैसले हो, स्वतंत्र हो, एक व्यक्ति एक वोट हो या कानून का राज्य, जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए हर एक पॉइंट्स के ऊपर एक केस स्टडी दी गई है आपके बुक के अंदर। अब हम उन धीरे धीरे करके उन केस स्टडीज को पढ़ेंगे। आज तो केवल हम लोग प्रमुख फैसले निर्वाचित नेताओं के हाथ इस वाले जो टॉपिक है, जैसे पहला है ना विशेषता, इसकी केस स्टडी हम समझने की कोशिश करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो जैसे जैसे अपकमिंग वीडियोस आएगी उसके अंदर एक एक जो भी फीचर्स हमने यहाँ पे पढ़े उनके बारे में केस स्टडी हम समझेंगे। केस स्टडी इंपॉर्टेंट है वो इस वजह से क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है, विशेषताओं के साथ साथ केस स्टडी भी एग्जाम में आती है। सो ऐसा ना हो कि आप केवल विशेषताएं ही पढ़ ले और केस स्टडी ना पढ़े, ये भी आपकी समझ को बहुत ही अच्छा बनाएगा। क्लियर? सो वीडियो अभी तक कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो शुरुआत करते हैं प्रमुख फैसले निर्वाचित नेताओं के हाथ में। कहने का मतलब है कि जो भी देश के अंदर प्रमुख फैसले लिए जाएंगे वो किसके हाथों में होने चाहिए? निर्वाचित नेताओं के हाथों में होना चाहिए। ये हमारा लोकतंत्र की विशेषताओं का पहला फीचर होता है। क्लियर? सो अभी इसकी कहानी जो है वो बात बात बताई गई है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के अंदर क्या होता है, पाकिस्तान में जनरल परवेज मुशर्रफ, ये रहे इनकी फोटो मैंने यहाँ पे लगा रखी है ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो। इन्होंने अक्टूबर 1919 में क्या किया, सैनिक तख्तापलट की अगुवाई की और उन्होंने लोकतांत्रिक ढंग से चुनी हुई सरकार को उखाड़ फेंका, खुद को देश का मुख्य कार्यकारी घोषित किया। यानी उन्होंने क्या किया, जनता ने जिसको चुना, जनता ने इन पर्सन को चुना था, इनका नाम है नवाज शरीफ। इन्होंने क्या, ये कि परवेज मुशर्रफ ने क्या किया कि नवाज शरीफ को इनके पद से हटा दिया और इनका जो पद था आप, आ, वो था पीएम का। क्लियर? सो इन्होंने क्या किया, परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ को इनके पद से हटा दिया और खुद को मुख्य कार्यकारी घोषित कर लिया। मतलब पीएम तो नहीं घोषित किया, लेकिन पीएम के जैसा ही इन्होंने अपने आप को घोषित कर लिया। यानी अब देश के अंदर जो भी काम, मुख्य फैसले लिए जाएंगे वो किन के हाथों में लिए जाएगा, परवेज मुशर्रफ के द्वारा लिया जाएगा। उससे पहले किसके, कौन लेता था, देश का पीएम, जो जिसको पाकिस्तान का पीएम जिसको जनता ने चुना था और जिनका नाम था नवाज शरीफ। अब फिर बाद में क्या होता है कि बाद बाद में क्या करते हैं, खुद को राष्ट्रपति, अपने आप को राष्ट्रपति भी घोषित कर देते हैं।
और 2002 में एक जनमत संग्रह कराकर अपना कार्यकाल पांच साल के लिए बढ़वा लिया। इन्होंने क्या किया, पहले तो ये किया कि अपने आप को राष्ट्रपति घोषित कर लिया। फिर क्या हुआ कि राष्ट्रपति के टेन्योर बढ़ाने के लिए उन्होंने क्या किया, एक जनमत संग्रह करवाया। दरअसल जो जनमत संग्रह होता है, यहाँ पर ये होता है कि जनता से क्वेश्चन किया जाता है। जैसे इन्होंने क्वेश्चन किया था कि क्या मुझे आगे के आगे टर्म के लिए राष्ट्रपति होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। सो बेसिकली जनता को क्या करना था, वोट देना था, अपनी राय देनी थी कि हाँ भाई आपको होना चाहिए या फिर नहीं, आपको नहीं होना चाहिए। सो इस जनमत संग्रह के अंदर क्या हुआ, ऑफकोर्स इन्होंने जब बढ़ा लिया तो इसका मतलब कि लोगों ने इनको कहा कि इनको परवेज मुशर्रफ को कहा कि नहीं, हाँ हाँ भाई ठीक है, आप पाँच साल के लिए राष्ट्रपति पद के ऊपर अपना कार्यकाल बढ़ा सकते हो। देन क्या हुआ कि जो पाकिस्तानी वहाँ की जो मीडिया थी, मानव अधिकार के जो संगठन थे और लोकतंत्र के लिए जो काम करने वाले लोग थे, उन लोगों ने आरोप लगाया कि ये जो जो जनमत संग्रह करवाया गया, जो जनता से आप पूछ रहे हो, धोखाधड़ी की है आपने उनके साथ, क्योंकि जनता ने कुछ कहा और आया कुछ रिजल्ट। समझ में आया? मान लेते हैं जनता ने, ऑफकोर्स इसका कहने का मतलब जनता नहीं चाहती थी कि परवेज मुशर्रफ जो है वो राष्ट्रपति बने रहे, लेकिन आपने धोखाधड़ी करके वोटिंग्स का इधर उधर घपलेबाजी कर दिया और आपने जो चीज होनी चाहिए थी उसको आपने उल्टा दिखाया, यानी इसमें बड़े पैमाने पे गड़बड़ियां की गई हैं। और जनता ने कहा, मतलब वहाँ की जो पाकिस्तानी मीडिया और इन लोगों ने कहा कि ये जो जनमत संग्रह करवाया गया पूरी तरीके से धोखाधड़ी है, इसके अंदर आपने बहुत ही तरीके से फ्रॉड किया है और ये इसको हम इसको हम नहीं मानते, ये गलत है। देन क्या होता है आगे, अगस्त 2002 में उन्होंने लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के जरिए पाकिस्तान के संविधान को बदल डाला। अब उन्होंने कौन, यानी ये पर्सन परवेज मुशर्रफ, इन्होंने क्या किया कि एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर जाहिर किया, इसके बदले इसके जरिए उन्होंने क्या किया, संविधान को उन्होंने बदल डाला। संविधान को बदलने के बाद उन्होंने क्या किया कि इस ऑर्डर में क्या था कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय और प्रांतीय असेंबलियों को भंग कर सकता है और मंत्री परिषद के मंत्री परिषद के कामकाज पर एक राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की निगरानी रहती है, जिसके ज्यादातर सदस्य फौजी अधिकारी है। अभी कहा जाता है कि जो ये परवेज मुशर्रफ थे, उन्होंने क्या किया, अपनी पावर का यूज करके संविधान को ही उन्होंने बदल डाला। जब इन्होंने संविधान को बदल डाला तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि देश के अंदर जो राष्ट्रीय और प्रांतीय असेंबली होती है, कहने का मतलब जो जैसे जो प्रोविंसेस की होती हैं और एक होती है सेंट्रल असेंबली, जैसे हमारी इस होती है ना स्टेट गवर्नमेंट असेंबली और होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की असेंबली। सो इन दोनों ही असेंबलियों को क्या कर सकता है, राष्ट्रपति भंग कर सकता है, यानी उसको अबॉलिश करवा सकता है। इतनी अपनी मेजर पावर इसने चेंज कर दिया, ठीक है। अब क्या होता है कि और ये कहा गया कि जो मंत्री परिषद जो भी काम करेगा, मंत्री परिषद वो लोग होते हैं जो देश के अंदर कानून वगैरह बनाने के काम करते हैं, और भी इनके बहुत सारे काम होते हैं।
सो इन्होंने ये भी जो भी देश के अंदर कामकाज करेंगे वो सारे के सारे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की निगरानी में रख करेंगे। यानी जो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद होगा वो मंत्री परिषद के कामों की निगरानी करेगा कि आप अपना काम सही से कर रहे हो कि नहीं कर रहे। और इस जो सुरक्षा परिषद के जो बंदे हैं वो सारे के सारे फौजी अधिकारी हैं। तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि फौजी लोग क्या करेंगे, देश के अंदर कोई भी कानून लाया जाएगा, मंत्री लोग कोई भी कानून लेकर आएंगे, उस कानून को, उस कानून में अगर कुछ भी ऐसी चीज होगी जिससे सेना की पावर कम हो जाए तो वो लोग क्या करेंगे, राष्ट्रीय जो सुरक्षा परिषद के लोग हैं उसे मना कर देंगे, मंत्री परिषद को बोल देंगे भाई आप पास मत करो। क्यों पास ना करो? क्योंकि ये गलत है। क्योंकि ऐसा मानना भी पड़ेगा मंत्री परिषद को, क्योंकि उनकी निगरानी में ही तो सारा चीज होगा ना। अब ये उसका लोगो है, ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का। आगे क्या होता है कि इस कानून के पास हो जाने के बाद राष्ट्रीय और प्रांतीय असेंबलियों में चुनाव करवाए गए। सो जब ये कानून हमारा पास हो गया सो इसमें चुनाव भी करवाए गए। इस प्रकार पाकिस्तान में चुनाव भी हुए, चुने हुए प्रतिनिधियों को कुछ अधिकार भी मिले, लेकिन सर्वोच्च सत्ता सेना अधिकारियों और जनरल मुशर्रफ के पास थी। सो हम क्या देखते हैं कि इस जब ये सारा लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर वगैरह पास भी हो गया, जब देश के अंदर ऐसा कानून भी बना दिया गया है, सो कानून बनने के बावजूद भी वहां पे चुनाव वगैरह करवाए गए, चुनाव इलेक्शंस वगैरह हुए, लोग जनता ने जिसको चुना वो लोग चुनकर भी आए। लेकिन अंत में क्या होता है, हम ये देखते हैं कि जो सारी जो मेजर पावर्स है वो किन के पास है, सेना के अधिकारियों के पास है और जनरल मुशर्रफ के पास ही, जो कि गलत बात है। क्या हमने सेना के अधिकारियों को जनता ने चुना है? नहीं। क्या जनरल परवेज मुशर्रफ को हमने चुना था? नहीं। ये ऐसे लोग थे जिनको जनता ने नहीं चुना था। जनता ने जिसको चुना था वो लोगों के पास तो एक्चुअल पावर होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल पावर हमें क्या देखने को मिल रहा है कि सारी पावर किसके पास थी, सेना के कुछ अधिकारियों के पास थी और परवेज मुशर्रफ के पास थी। तो ऐसे में क्या आप कह सकते हो कि जो पाकिस्तान है इस समय, उस ड्यूरिंग the this time या उस समय कि वो क्या एक लोकतंत्र देश कहलाया जा सकता है? क्या आप उसे कह सकते हो कि लोकतंत्र की कैटेगरी में आता है? नहीं, हम बिल्कुल भी नहीं कह सकते, क्योंकि लोकतंत्र में क्या होता है, लास्ट का ये फीचर है कि लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के पास होनी चाहिए। लोकतंत्र सच्चे मायने में तभी होगा जब देश के अंदर जो अहम फैसले ले वो कौन हो, जिसको जनता ने चुना। लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ को ना ही सेना अधिकारियों को जनता ने चुना था, वो तो खुद ही अपने आप को मतलब पावर का यूज करके खुद ही वो बीच में आ गए। क्लियर? सो इससे क्लियर हमें हो जाता है कि ड्यूरिंग this time या उस समय वो हम ये नहीं कह सकते कि जो पाकिस्तान है वो डेमोक्रेटिक था, उसने बहुत ही ज़्यादा माल प्रैक्टिसेस की, फ्रॉड किया, जो कि जनता के लिए सही नहीं था। सो, अब तो आपको क्लियर हो ही गया होगा इस केस स्टडी से कि आप किसको, किस कंट्री को अगर आप कह सकते हो कि कंट्री डेमोक्रेटिक है, लोकतांत्रिक, और क्या लोकतांत्रिक नहीं है। उसके लिए आप उसकी हिस्ट्री वगैरह पढ़ोगे तो आप क्लियर हो जाएगा, जैसे कि ये सारी चीज़ें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ख्याल रखिए आप लोग अपना सभी।